फसल के अच्छे बढ़वार के लिए हम लोग तरह तरह के उपाय करते हैं। पहले तो हम लोग फसल को बढ़वार के लिए फर्टिलाइज़र का यूज़ करते थे जिससे कि पौधे अच्छे से बढ़े, लेकिन आज के जो जनरेशन में हम लोग पौधे को डेवलप करने के लिए उसके बाहरी इन्वायरमेंट के साथ साथ उसके अंदरूनी इन्वायरमेंट को भी चेंजेस करने की कोशिश किया जा रहा है, जिससे कि हमको अच्छे से उत्पादन मिले। उसमें से एक है amino acide. Amino acide का यूज़ आजकल लगातार बढ़ रहा है खेती के क्षेत्र में फर्टिलाइज़र के लिए। Amino acide इंसानों के लिए भी बहुत ज़रूरी है तथा पौधों के लिए भी बहुत ज़रूरी है। तो फिर देखते हैं कि amino acide क्या होता है। अट्ठारह प्रकार के amino acide होते हैं जो कि प्रोटीन के फर्मेंटेशन के बाद बनते हैं। Amino acide के स्रोत मछली है और सोयाबीन है और भी ऐसे बहुत से चीज़ हैं जिससे amino acide मिलता है। मछली में बहुत ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है। तो फिर देखते हैं कि amino acide पौधे में कैसे काम करता है। पौधे में amino acide उसके हार्मोन्स को उत्तेजित करता है। मुख्य रूप से उसकी श्वसन की क्रिया जो होती है उसमें वो वृद्धि करता है। इसके साथ साथ प्रकाश संश्लेषण की क्रिया जिससे कि पौधे खाना बनाते हैं, एंजाइम्स की एक्टिविटी को बढ़ाता है जिससे फल जल्दी परिपक्व होते हैं तथा उसके साथ साथ उसकी जो पैदावार है वो भी अच्छे तरीके से बढ़ती है और जो फल की जो क्वालिटी रहती है, फल की सब्जी की जो क्वालिटी रहती है उसमें भी वृद्धि होता है। आंकड़ा देखते हैं कि amino acide का यूज़ करने के बाद उसमें मतलब कितनी प्रतिशत की वृद्धि हुई। तो सबसे पहले मैं गेहूं की बात करता हूं। गेहूं में amino acide का यूज़ किया जाने पर मतलब 6.8 से लेकर 12 परसेंट तक की वृद्धि हुई है। और मैं अगर मकई की मैं अगर बात करूं मक्के की, तो मक्के में लगभग पर एकड़ 25 से लेकर 40 किलो तक की वृद्धि हुई है। इसके साथ साथ अगर तरबूज की मैं अगर बात करूं तो तरबूज में जो चीनी की मात्रा, मिठास की मात्रा है वो 13 से लेकर 31 परसेंट तक की वृद्धि हुई है। और इसमें विटामिन सी की जो मात्रा रहती है वो तीन से लेकर बयालीस परसेंट तक की वृद्धि हुई है। Amino acide का यूज़ किया गया था। तो फिर देखते हैं कि amino acide का पौधे पे कैसा प्रभाव रहता है। अगर ना हम लोग पौधे पे उसको छिड़कते हैं तो उसमें क्या प्रभाव पड़ता है,
जिसमें से सबसे पहला है जल्दी तथा ज़्यादा अंकुरण। जी हाँ दोस्तों, क्या होता है कि आमतौर पे जो अंकुरण होती हैं वो एक से लेकर तीन दिन पहले उग जाता है इसमें, और अंकुरण की जो दर रहती है वो लगभग 10 से लेकर 30 परसेंट तक अंकुरण की दर को ये बढ़ा देता है amino acide. सेकेंड होता है जड़ की जो प्रणाली होती है उसका विकास करना। कहने का मतलब जो जड़ रहती है, जड़ के साइड में जो सफ़ेद जड़ निकलती है उसको ये अच्छे से डेवलप करता है, जिससे कि पौधे अच्छे तरीके से जो न्यूट्रिशंस होते हैं मिट्टी के अंदर में गहराइयों में जो रहती है उसको ईजिली तरीके से उसको ऑब्जर्व कर पाता है, उसको सोख पाता है। तीसरा होता है कि पौधे से अच्छे से विकास करना। पौधे से अच्छे से विकास करने का मतलब उसकी जो ग्रोथ होती है, जैसे कि उसका तना हुआ, उसका पत्ता हुआ, उसकी टहनियाँ हुआ, इनको अच्छे तरीके से विकास करना रहता है। और जो चौथा होता है वो उत्पादन में वृद्धि। उत्पादन में वृद्धि कहने का मतलब जो दाना की जो वजन होती है उसका बढ़ जाएगा, और इसके साथ साथ जो फल सब्जियां होती हैं उसके भी ये वजन को बढ़ा देगा। ये सब काम करता है amino acide. तो अब हम सोचते हैं कि amino acide हमको कहाँ मिलेगा।
amino acide तो अभी मार्केट में ईजिली तरीके से तो मिल जा रहा है, कहीं कहीं नहीं भी मिले। amino acide को अगर आप अमेजन से भी मंगाना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक देख के आप चाहें तो अमेजन से भी उसको आप मंगा सकते हैं। तो फिर उम्मीद है आज का जो वीडियो है आपका काम आए। वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक कर दीजिए, अगर आप नए हैं तो हमारे जो चैनल है उसको आप करिए सब्सक्राइब तथा उसके बगल में घंटी को प्रेस करिए, जिससे कि खेती से संबंधित जब भी नया नया वीडियो डले तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। तो फिर वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।